हेलो तो गाइस आज है इंग्लिश स्पीकिंग का डे सेवन और आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ past continuous tense. तो सबसे पहले हम लोग इस टेंस की इंडिकेशन की बात करते हैं कि आखिर कैसे पहचानेंगे कि दिया गया टेंस जो है वो past continuous का है या किसी और टेंस का है। तो अगर आपको किसी भी सेंटेंस के लास्ट में रहा था, रही थी, रहे थे नज़र आए तो तुरंत समझ जाना कि ये past continuous tense है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख भी सकते हो, यहाँ पे लास्ट में इन दोनों सेंटेंसेस में रहा था और रहे थे लगा हुआ है। पहला सेंटेंस है वह गाना सुन रहा था, दूसरा है हम कार चला रहे थे। तो पहले में लगा हुआ है लास्ट में रहा था और दूसरे में लगा हुआ है लास्ट में रहे थे। तो इस तरीके से आप पहचान जाओगे कि ये past continuous tense है। और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस टेंस की हेल्पिंग वर्ब। इस टेंस की हेल्पिंग वर्ब होती है वॉज और वर। तो गाइस अभी हम लोग देखते हैं कहाँ पे वॉज लगाएंगे, कहाँ पे वर लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए वॉच को हम लोग लगाएंगे he, she, name and I के साथ में, वहीं वर को लगाएंगे, वर को हम लोग लगाएंगे you, we, they and plural subject के साथ में। अभी हम लोग देखते हैं इस टेंस में आखिर वर्ब में क्या लगाएंगे। तो वर्ब के साथ में इसमें लगाएंगे आईएनजी। तो गाइस अब हम लोग देखते हैं past continuous tense के सिंपल सेंटेंसेस को। तो इनको बनाना बहुत ही आसान होता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं मेकिंग रूल की आखिर हम लोग कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले गाइस आप लोगों को सब्जेक्ट लगा देना है, फिर वॉच या वर्ब में से एक लगा देना है, फिर आपको लगाना है वर्ब और वर्ब में गाइस लगाना होगा आईएनजी। इसके बाद में आपको लगाना है ऑब्जेक्ट। अगर आपको सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट वर्ब पहचानना नहीं आता है तो गाइस सबसे पहले आप वीडियो नंबर फाइव देख लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। गाइस अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ सेंटेंसेस को। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने तीन सेंटेंस लिख दिए हैं। पहला सेंटेंस है वह गाना सुन रहा था, हम कार चला रहे थे, और तीसरा सेंटेंस है तुम मुझे पढ़ा रहे थे। अब गाइस इन सेंटेंस को बनाना है बड़ा आसान है, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि मेकिंग रूल को देखेंगे और उसी मेकिंग रूल के हिसाब से हम लोग बनाएंगे। तो रूल क्या कह रहा है, सबसे पहले सब्जेक्ट लगाओ और इस सेंटेंस में सब्जेक्ट जो है वो है वह है। तो सबसे पहले हम लोग लगाएंगे वह की इंग्लिश, तो हमने लिख दी। अब हमको रूल के हिसाब से या तो वॉच लगाना है या तो वर्ड लगाना है, और मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि ही के साथ में हमें वॉच लगाना होगा, तो हमने वॉच लगा दिया। अब यहाँ पे वर्ब में लगाना होगा आईएनजी। तो गाइस इस टेंस का वर्ब है आ, आ, सुन, यानी कि सुन रहा, और इसमें लगाएंगे आईएनजी। तो हमने यहाँ पे इसकी भी, अब आपको लिखना है ऑब्जेक्ट। तो गाइस हमने ऑब्जेक्ट भी लगा दिया। इस सेंटेंस का ऑब्जेक्ट है गाना, तो ये हमने ऑब्जेक्ट भी लगा दिया और इस तरीके से सेंटेंस बना लिया। आइए देखते हैं अगला सेंटेंस, हम कार चला रहे थे। तो इस सेंटेंस में भी वही चीज़ करेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट लगाएंगे। तो सब्जेक्ट है वी यानी कि हम, तो हम की इंग्लिश सबसे पहले लिख दी। अब हमको लगाना है या तो वॉच या तो वर्ब में से एक। तो आपको मालूम है कि वी के साथ में क्या लगाएंगे, वर। तो यहाँ पे हमने वर को लगा दिया। ओके गाइस अभी हमको लगाना है वर्ब में आईएनजी। तो लिखना है पहले तो वर्ब, तो वर्ब है चलाना और इसी में आईएनजी, तो हमने लगा दिया ड्राइविंग। अब इसके बाद में लगाना है ऑब्जेक्ट, तो गाइस ऑब्जेक्ट लगा दीजिए और ये सेंटेंस हमारा बन गया, हम कार चला रहे थे, वी वर ड्राइविंग कार। अब अगला सेंटेंस देखते हैं, बिल्कुल इसी रूल के हिसाब से बनाते चले जाइए। रूल कह रहा है सबसे पहले सब्जेक्ट लगाओ, तो हमने सब्जेक्ट लगा दिया।
अब रूल कह रहा है सब्जेक्ट के हिसाब से या तो वॉच लगाओ या तो वर लगाओ, तो यहाँ पे तुम के हिसाब से क्या लगाओगे, वर। ओके, अभी रूल कह रहा है कि या तो वर्ब में, वर्ब में आईएनजी लगाओ, तो यहाँ पे वर्ब है पढ़ाना और पढ़ाने में आईएनजी लगाएंगे तो टीचिंग हो जाएगा। अभी यहाँ पे हम लोग लगाते हैं ऑब्जेक्ट, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट लगा दिया और ये इस तरीके से सेंटेंस बन गया, तुम मुझे पढ़ा रहे थे, तो इसका बनेगा you were teaching me. Guys और अब हम लोग देखते हैं नेगेटिव सेंटेंसेस को। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं इस सेंटेंस का मेकिंग रूल। तो गाइस मेकिंग रूल जो होगा सबसे पहले लगाना होगा सब्जेक्ट और उसके बाद में लगाना होगा वॉच वर्ब, फिर आपको लगाना होगा वर्ब और वर्ब में लगाना होगा आईएनजी, इसके बाद में ऑब्जेक्ट। तो गाइस अभी तो आप लोग देख रहे होगे, आप लोग सोच रहे होगे ये तो सिंपल वाला मेकिंग रूल बता दिया, बिल्कुल सही बात है, आप बिल्कुल सही है गाइस, कुछ नहीं करना है, बस वॉच वर्ब के तुरंत बाद यानी कि हेल्पिंग वर्ब के तुरंत बाद आपको नॉट लगा देना है इस तरीके से। देखो मैंने अभी क्या किया, वॉच वर्ब के तुरंत बाद नॉट लगा दिया। देखो ये सिंपल वाला हो गया और ये नेगेटिव वाला हो गया। सिर्फ कितना कर रहा हूँ मैं कि हेल्पिंग वर्ब के तुरंत बाद नॉट को लगा दे रहा हूँ, बस यही आपको भी करना है हर टेंस में। ओके, अब आगे बढ़ते हैं और सेंटेंसेस को देख लेते हैं। यहाँ पे देखो सेंटेंस लिखे हुए हैं और पहला वाला सेंटेंस जो है ना वो सिंपल भी लिखा हुआ है। तो गाइस आइए पहले तो सिंपल सेंटेंस बना लेते हैं। तो सबसे पहले सब्जेक्ट ही लगा दिया, इसके बाद में लगाना है वॉच या वर्ब में से एक, तो यहाँ पे वॉच लगा दिया। अब इसके बाद में आपको लगाना है वर्ब में आईएनजी, तो वर्ब लगा दिया और वर्ब में आईएनजी भी लगा दी। इसके बाद में आपको लगाना है ऑब्जेक्ट। तो गाइस ये वाला सेंटेंस तो आप ऑलरेडी बना चुके हो ना। अभी हम लोग देखते हैं सेंटेंस में हमने नहीं लगा दिया। ऊपर वाले में देखो यहाँ पे मैंने ये नहीं लगा दिया और यहाँ पे अब बस आपको करना क्या है, हेल्पिंग वर्ब के तुरंत बाद आपको नॉट लगा देना है। ये देखो और ये हमारा नेगेटिव सेंटेंस बन गया। आइए अगले वाले जो दोनों सेंटेंस हैं इनको हम लोग रूल के जरिए समझ लेते हैं। तो रूल कह रहा है कि सबसे पहले सब्जेक्ट लगाओ, तो सब्जेक्ट लगा दिया, ये देखो सब्जेक्ट लगा दिया है ना। ओके, अब वी लगा हुआ है, वी के हिसाब से आपको मालूम होगा कि वॉच लगाएंगे या वर्ड लगाएंगे, तो गाइस यहाँ पे लगाएंगे वर, तो हमने वर लगा दिया। अब रूल कह रहा है कि नॉट लगाओ, तो इस सेंटेंस में हम लोग नहीं के लिए क्या कर देंगे, नॉट को लगा देंगे। और अभी रूल कह रहा है कि या वर्ब में आईएनजी लगाओ, तो वर्ब है इस टेंस की चलाना और इसी में लगा देंगे आईएनजी यानी कि ड्राइविंग। और अब रूल कह रहा है कि ऑब्जेक्ट लगा दो, तो यहाँ पे गाइस हमने ऑब्जेक्ट भी लगा दिया, उस तरीके से सेंटेंस बन गया। ओके, हम कार नहीं चला रहे थे, we were not driving car. अब अगला सेंटेंस देखते हैं और अगले सेंटेंस में भी वही चीज़ करनी है, रूल के हिसाब से चलना है। सब्जेक्ट, तो ये रहा सब्जेक्ट और ये हमने लगा भी दिया। ओके, अगला है वॉच या फिर वर, तो गाइस यू के हिसाब से लगाएंगे वर, तो हमने ये वर लगा दिया। ओके, अब लगाना है नहीं के लिए नॉट, रूल कह रहा है नॉट लगाओ, तो ये हमने नॉट को लगा दिया। अभी लगाना है वर्ब, वर्ब में आईएनजी होगा, इस टेंस में वर्ब है पढ़ाना और पढ़ाने में लगाएंगे आईएनजी यानी कि टीचिंग, ठीक है ना। अब इसके बाद में लगाना है ऑब्जेक्ट, तो इस टेंस का ऑब्जेक्ट है मुझे, मुझे की इंग्लिश मी, और हमारा सेंटेंस बन गया है तुम मुझे नहीं पढ़ा रहे थे, you were not teaching me. और इस तरीके से हमने नेगेटिव सेंटेंस सीख लिया।
और अब हम लोग देख लेते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस को। तो गाइस इंट्रोगेटिव होते हैं दो प्रकार के। एक पहला प्रकार जो होता है जिसमें शुरुआत में क्या लगा होता है, तो गाइस वही वाले सेंटेंस में सबसे पहले बताऊंगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मैं आप आपको बताने वाला हूँ मेकिंग रूल। तो गाइस इस टेंस में सबसे पहले आपको हेल्पिंग वर्ड लगानी पड़ती है, फिर आपको सब्जेक्ट लगाना पड़ता है, फिर आपको नॉट लगाना पड़ता है अगर सेंटेंस में नहीं दिया हो, फिर आपको वर्ब में आईएनजी लगाना पड़ता है और उसके बाद में आपको लगाना पड़ता है लास्ट में ऑब्जेक्ट। गाइस कुछ भी नहीं है, सिंपल सेंटेंस जो है और नेगेटिव सेंटेंस जो है, आप यहाँ पे देखो ये नेगेटिव सेंटेंस का मेकिंग रूल है। बस ये वॉच वर जो है ये सब्जेक्ट के बाद लगा था, यानी कि नेगेटिव सेंटेंस में इसके बाद में वॉच वर्ड लगा था। और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में अगर शुरुआत में क्या लगा हो तो कुछ नहीं करना होता गाइस, सबसे पहले शुरुआत में वॉच या वर्ड यानी कि हेल्पिंग को आगे ले आते हैं। इससे बाद वाला जो वीडियो रहेगा ना उसमें मैं सब कुछ बताऊंगा आपको। नेगेटिव सेंटेंस और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस को बनाने में कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी आप लोगों को। तो ये सभी हम लोग देखते हैं सेंटेंसेस को। तो यहाँ पे दो सेंटेंस दिए हुए हैं, दोनों सेंटेंस में शुरुआत में क्या लगा हुआ है। तो गाइस देखो पहला सेंटेंस है क्या वह गाना सुन रहा था और दूसरा है क्या हम कार नहीं चला रहे थे। चलिए बनाते हैं। तो रूल जैसा जैसा कहता जाए वैसा वैसा करते जाओ। तो रूल क्या कह रहा है कि या तो वॉच लगाओ या तो वर्ड लगाओ। और यहाँ पे आपको मालूम है कि इस टेंस का सब्जेक्ट है वह, तो वह के हिसाब से क्या लगाओगे, वॉच। तो यहाँ पे हमने वॉच लगा दिया। अब गाइस रूल जो कह रहा है कि आप सब्जेक्ट लगाओ, तो गाइस सब्जेक्ट इस टेंस का है वह, तो वह की इंग्लिश लिख दी। अब गाइस रूल कह रहा है कि नॉट लगाओ, तो नॉट तो गाइस इस टेंस में लगेगा नहीं क्योंकि इस टेंस में कहीं भी नहीं नहीं नज़र आ रहा। अब आगे बढ़ जाते हैं और वर्ब में आईएनजी लगाते हैं। तो वर्ब है लिसन और इसमें आईएनजी लग गया तो लिसनिंग हो गया, ठीक है ना। इसके बाद में गाइस लास्ट में लगाना है ऑब्जेक्ट, तो इस टेंस का ऑब्जेक्ट है गाना। तो गाइस अब हम लगा देते हैं ऑब्जेक्ट और इस तरीके से ये सेंटेंस बन गया। बिल्कुल इसी तरीके से अगला वाला भी बनाएंगे। यदि सेंटेंस की शुरुआत में क्या शब्द लगा हो तो सबसे पहले हेल्पिंग वर्ड लगाते हैं। तो यहाँ पे वॉच या वर्ड में से एक लगाएंगे, तो यहाँ पे वर्ड लगा दिया। फिर गाइस लगाएंगे सब्जेक्ट, तो इस टेंस का सब्जेक्ट आपको मालूम ही है कि हम है, तो ये लगा दिया। इसके बाद में अब आपको लगाना होगा नॉट, क्यों? क्योंकि इस सेंटेंस में नहीं दिया हुआ है, तो ये हमने नॉट लगा दिया। वर्ब कह रहा है कि आईएनजी लगाओ, यानी कि हमने वर्ब लगाया ड्राइव और ड्राइव में लगा दिया आईएनजी। और इसके बाद में अब लगाना है आपको ऑब्जेक्ट, तो इस टेंस का ऑब्जेक्ट है कार। तो इस तरीके से ये सेंटेंस हमने बना लिया। अभी हम लोग देखते हैं इंट्रोगेटिव टाइप टू, यानी कि जो दूसरे प्रकार के इंट्रोगेटिव होते हैं उनको, इनमें बीच में कब क्यों कहाँ कैसे लगा होता है। तो गाइस इस सेंटेंस को बनाने का जो नियम होता है वो कुछ इस प्रकार होता है। अभी आप लोग देख रहे होंगे बिल्कुल आपको सेम दिखाई दे रहा होगा, ऊपर वाला और नीचे वाला दोनों रूल जो है बिल्कुल सेम दिखाई दे रहे होंगे, लेकिन बस इस वाले में नीचे वाले में थोड़ा सा चेंजमेंट हो जाएगा। वो देखो क्या हो जाएगा, शुरुआत में यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन वर्ड लगा देंगे। देखो हमने क्वेश्चन वर्ड, आपको देखो दोबारा से गौर करो, यहाँ पे हमने क्वेश्चन वर्ड लगा दिया। अच्छा ये क्वेश्चन वर्ड क्या होता है, वही चीज़।
जो बीच में वो कब, क्यों, कहाँ, कैसे होता है ना, उसी की इंग्लिश आपको सबसे पहले लिखनी होती है। चलिए बनाते हैं। ये दो सेंटेंस लिखे हुए हैं, इन्हीं दोनों सेंटेंस को बनाएंगे। तो रूल क्या कह रहा है कि सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड लगाओ। क्वेश्चन वर्ड इस टेंस में क्या है, कब। तो सबसे पहले हमने लगा दी कब की इंग्लिश। ओके, अब रूल कह रहा है या तो वॉज लगाओ या तो वर्ड लगाओ। तो गाइस यहाँ पे आपको मालूम है ना कि वह सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट वह है, तो फिर इसके साथ में वॉज लगेगा। अब रूल कह रहा है कि सब्जेक्ट लगाओ, तो हमने सब्जेक्ट लगा दिया। अब रूल कह रहा है नॉट लगाओ, लेकिन इस सेंटेंस में नहीं, नहीं लगा हुआ है तो नॉट नहीं लगाएंगे। अब इसमें हमने वर्ब में आईएनजी लगा दिया और रूल कह रहा है कि लास्ट में ऑब्जेक्ट लगाओ, तो इस सेंटेंस में जो ऑब्जेक्ट है वो है गाना, और गाना की इंग्लिश हमने सॉन्ग लिख दी। और इस तरीके से ये सेंटेंस हमने बना लिया। वह गाना कब सुन रहा था, when was he listening song. और अगला सेंटेंस है हम कार क्यों नहीं चला रहे थे। इस सेंटेंस को भी बनाओगे बिल्कुल उसी तरीके से बनाइए। तो रूल कह रहा है कि क्वेश्चन वर्ड लगाओ, तो यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड लगा दिया, ठीक है ना। क्यों है, क्यों क्वेश्चन वर्ड है, तो उसकी इंग्लिश लगा दी। ओके, अब आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे हम लोग क्या लगा देंगे, या तो वॉज या तो वर में से एक लगा देंगे। तो हम के हिसाब से, हम के हिसाब से यहाँ पे हमने वर्ड लगा दिया। अब इसके बाद में हमें लगाना है सब्जेक्ट, तो इस टेंस में सब्जेक्ट हम आपको बता ही चुके हैं कि हम हैं, तो हमने ये सब्जेक्ट लगा दिया। और अब हमको लगाना है इस टेंस में नॉट, तो हमने नॉट लगा दिया। अब लगाना है वर्ब, और वर्ब में आईएनजी, तो इस टेंस में वर्ब है चलाना और इसी में लगाएंगे आईएनजी, तो ड्राइविंग, और इसके बाद में लगा दो ऑब्जेक्ट, तो इस टेंस का ऑब्जेक्ट है कार। और गाइस ये लो, ये सेंटेंस बन गए। गाइस अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आखिर आप इस टेंस की प्रैक्टिस कैसे करोगे। अपने मन में आप लोगों को कुछ सेंटेंसेस अपने मन से ही सोचने हैं और उनका इंग्लिश तुरंत का तुरंत बनाना है। इस तरीके से आप 50 से 60 सेंटेंस का प्रैक्टिस कीजिए और आपकी इंग्लिश बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन हो जाएगी। आप मेरे साथ साथ इंग्लिश बोलना सीखिए, मैं आपको इंग्लिश बोलना सिखाता हूँ। अगर अभी तक आप वीडियो को देख रहे हैं तो गाइस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए पूरा का पूरा स्पीकिंग कोर्स लाने वाला हूँ, पूरा स्पीकिंग पढ़ाने वाला हूँ। तो गाइस बस जितना मैं कहता जा रहा हूँ उतना करते जाइए आप लोग। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।